दोस्तों, आप सबको शारदीय नवरात्रि की मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। दोस्तों, आज नवरात्रि के पांचवें दिन माँ स्कंद माता की कथा सुनेंगे। नवरात्रि के पांचवें दिन माँ स्कंद माता की पूजा की जाती है। माँ स्कंद माता की पूजा करने से सभी प्रकार की मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं, शत्रुओं पर विजय प्राप्त होती है और निसंतान लोगों को संतान सुख की प्राप्ति होती है। अब आपके मन में सवाल आया होगा कि माँ स्कंद माता कौन है, तो आइए मैं बताती हूँ आपको। माँ दुर्गा का पांचवा स्वरूप ही माँ स्कंद माता हैं। और अब अगर आप ये जानना चाहते हैं कि इन देवी की गोद में यह बालक कौन है, तो इसका जवाब है कि यह बालक है कुमार कार्तिकेय, जिनका एक और नाम स्कंद है। चार भुजाओं वाली माँ स्कंद माता देवी पार्वती या माँ दुर्गा का पांचवा स्वरूप है। यह चार भुजाओं वाली माता सिर पर सवारी करती हैं। इनके एक हाथ में कमल पुष्प है और एक हाथ से यह अपने पुत्र स्कंद कुमार यानी भगवान कार्तिकेय को पकड़ी हुई हैं। भगवान कार्तिकेय को ही स्कंद कुमार कहते हैं। स्कंद माता का अर्थ हुआ स्कंद कुमार की माता। एक पौराणिक कथा के अनुसार कहते हैं कि एक तारकासुर नामक राक्षस था, जिसका अंत केवल शिवपुत्र के हाथों ही संभव था। तब माँ पार्वती ने अपने पुत्र स्कंद यानी कार्तिकेय को युद्ध के लिए प्रशिक्षित करने के लिए स्कंद माता का रूप लिया था। स्कंद माता से युद्ध प्रशिक्षण लेने के बाद भगवान कार्तिकेय ने तारकासुर का अंत किया था। स्कंद माता हिमालय की पुत्री पार्वती हैं। इन्हें माहेश्वरी और गौरी के नाम से भी जाना जाता है। पर्वतराज हिमालय की पुत्री होने के कारण पार्वती कही जाती हैं। इसके अलावा महादेव की पत्नी होने के कारण इन्हें माहेश्वरी नाम दिया गया और अपने गौर वर्ण के कारण ये गौरी भी कही जाती हैं। माता को अपने पुत्र से अति प्रेम है। यही कारण है कि माँ को अपने पुत्र के नाम से पुकारा जाना उन्हें उत्तम लगता है।
मान्यता है कि स्कंद माता की कथा पढ़ने या सुनने वाले भक्तों को माँ संतान सुख और सुख संपत्ति प्राप्त होने का वरदान देती हैं। स्कंद माता की पूजा करते हुए दोस्तों, इस मंत्र का जाप जरूर करें। या देवी सर्वभूतेषु माँ स्कंद माता रूपेण संस्था नमस्तस्यै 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 नमो नमः। तो दोस्तों, ये थी हमारी स्कंद माता की पौराणिक कथा। आपको ये कथा कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Happy Navratri everyone.